हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ Palak Paneer ki Sabji. बनाना भी आसान है और खाने में तो टेस्टी लगता ही है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।
मैंने आठ सौ।
100 ग्राम Palak लिया है। Palak को चार पांच बार अच्छे से धो लिया है और इसको उबलने के लिए रख दिया है। इसमें आधा कप पानी डाल दिया है और 10 से 15 मिनट इसे एकदम स्लो फ्लेम पर उबालेंगे ढक्कन लगाकर। ये मैंने Palak को पहले से उबाल कर रखा है, अब इसे हम पीस लेंगे। और मैंने ये 600 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को अपने पसंद के छोटे बड़े शेप में काट कर इसे फ्राई कर लेंगे। दो मीडियम साइज का प्याज है, इसे काट लेंगे और दो मीडियम साइज का टमाटर है, इसे भी हम काट लेंगे। आप चाहें इसे कद्दूकस कर सकते हैं या इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, जैसा आप पसंद करें वैसा कर लें। और ये मैंने तीन हरी मिर्च लिया हुआ है और चार पांच लहसुन की कलियां हैं और एक इंच टुकड़ा अदरक का है। इसका हम पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। मैंने एक कढ़ाई ले लिया है और कढ़ाई में हम तेल डाल लेते हैं। ये मैं रिफाइन ऑयल ले रही हूँ, आप जिसमें सब्ज़ी बनाते हैं वो तेल ले सकते हैं। आप चाहें तो सरसों के तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। तेल को गर्म होने देते हैं। ये तेल अब गर्म हो गया है। अब इसमें हम कटे हुए पनीर डालकर इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, इसे हल्का ही फ्राई करना है। आप इसको अगर बहुत ही ज़्यादा फ्राई कर देंगे तो पनीर टाइट हो जाएगा। देखिए इस तरह का ही फ्राई करना है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता फ्राई करने में पनीर को। इसी तरह हम सारे पनीर को फ्राई कर लेंगे। मैंने सारे पनीर फ्राई कर लिए हैं और कढ़ाई में से मैंने तेल कम कर लिया है। अब इसमें हम सब्जी छोंकेंगे। दो तेज़ पत्ता डालेंगे, एक मोटी वाली इलायची और छोटा पीस दालचीनी का। और मैं इसमें कोई खड़े मसाले नहीं डालूँगी। आप चाहें तो और भी कोई खड़े मसाले पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा मसाले वाली सब्ज़ी नहीं बनाऊँगी। अब इसमें हम कटे हुए प्याज डाल देते हैं। प्याज को मैंने इस शेप में काटा है, लंबे लंबे और पतले पतले स्लाइस में काटा है। प्याज को हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक का भूनेंगे। देखिए प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट को मैंने पतला ही बनाया हुआ है इस तरह का। और अब इसे हम दोबारा तीन चार मिनट तक भून लेंगे पेस्ट को।
पेस्ट को मैंने तीन चार मिनट भून लिया है। आप देख सकते हैं इसमें का तेल भी छोड़ चुका है, पेस्ट अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। आप चाहें तो टमाटर को पीस कर भी डाल सकते हैं। और साथ में अब इसमें हम सारे मसाले भी डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ये तो कलर के लिए होता, तीखा नहीं होता है। और आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच भुना हुआ धनिया पाउडर। देखिए मैं कितना कम मसाले डाल रही हूँ। और बहुत ही हल्का सा तीखी लाल मिर्च, मिर्ची आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितना तीखा पसंद है। मैंने हरी मिर्च पीसा हुआ है तो इसलिए मैं मिर्ची ज़्यादा और नहीं डाल रही हूँ। अब इस सब्ज़ी में हम कोई और मसाले नहीं डालेंगे। दो टेबल स्पून इसमें पानी डाल देंगे, इससे मसाला अच्छे से भुन जाएगा और टमाटर भी अच्छे से गल जाएगा। और साथ में अब हम इसमें नमक भी डाल देंगे। नमक हमें अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालना है। वैसे पालक थोड़ा नमकीन होता है तो इसमें नमक थोड़ा कम ही डालें। ये बहुत ही क्विक सी रेसिपी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब मसाले को हम टमाटर गलने तक का भून लेंगे। ये मसाला भुन के तैयार है। अब इसमें हम पिसा हुआ पालक डाल देते हैं। और इसमें हमें अलग से पानी नहीं डालना है। जो पालक में पानी बचता है उसी पानी को ही पालक में डालें। अगर आपके पालक में पानी नहीं है तो अलग से आधा कप पानी ही डालें, ज़्यादा पानी ना डालें इसमें। मसाले में अच्छे से पालक को मिला देते हैं। और अब इसमें हम फ्राई किया हुआ पनीर भी डाल देंगे। पनीर को भी पालक और मसालों के साथ अच्छे से मिला देंगे। और जो सबसे छोटा चूल्हा है उसी चूल्हे पे हम सब्ज़ी को पकाएंगे पंद्रह से बीस मिनट एकदम स्लो फ्लेम पर। ढक्कन लगा देते हैं। सब्जी को पकते हुए दस मिनट हो गया है। देखिए सब्जी इस तरह से धीरे धीरे ही पकेगा, तभी ये सब्जी टेस्टी बनेगा। एक बार इसे हम चलाकर दोबारा से ढक्कन लगा देते हैं। और अभी दोबारा से हम इस सब्जी को दस मिनट तक और पकाएंगे। इस सब्जी को दोबारा से दस मिनट और हो गया हो पकते हुए। सब्जी को हम अच्छे से चला देते हैं। और ये सब्जी अब बन के तैयार है। गैस को बंद कर देंगे, कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे।
ये सब्ज़ी अब खाने के लिए तैयार है। अपने मनपसंद रोटी, पूड़ी, पराठा या चावल के साथ खाइए। रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और अपना कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में। धन्यवाद।